वालेकुम friends, welcome to Cut It Short. आज हमने करना है जी MCM301 का lesson number six which is listening. Interesting lecture है। Uh, ऐसा है कि MCM301 course ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो मज़े का कोर्स है। सॉरी जी, फ़ोन चार्ज करना ज़्यादा ज़रूरी था फ़िलहाल। तो इंटरेस्टिंग लेक्चर है, तो हम स्टार्ट करते हैं, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगा। सबसे पहले उन्होंने आपको ये बताया कि हम राइटिंग में 11%, रीडिंग में 15%, स्पीकिंग में 32%, Listening में 42% ऑफ टाइम लगाते हैं। इन शॉर्ट कि हम लिसनिंग में अपना सबसे ज़्यादा दिन का टाइम सर्व करते हैं। ठीक है जी। लिसनिंग और हियरिंग फ़र्क होती है। यहाँ पे उन्होंने दो इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई हैं कि हियरिंग वो होती है कि आपके कान में आवाज़ पड़ रही है, that is hearing. ठीक है, आपने उसको सुन लिया, वो आपके कान में पड़ी, that is hearing. ये प्रोसेस आपका आपकी मदर के वोम से स्टार्ट होता है और आपके मरने तक की आखिरी सेंस होती है जो एक्टिव रहती है। लेकिन लिसनिंग क्या है, जब आप एक्टिवली आप, आप आ, कहेंगे कि आप किसी चीज़ को ग्रास्प करने की कोशिश करते हैं, आप इंफॉर्मेशन को समझने की कोशिश करते हैं, आप लैंग्वेज को, वर्ड्स को मीनिंग्स देते हैं, आप उसके इंटरनल मीनिंग्स को समझने की कोशिश करते हैं, that is listening. ठीक है, यहाँ पर इन्होंने कहा है कि एक एवरेज स्पीकर 100 से 150 वर्ड्स पर मिनट बोलता है और 400 से 500 वर्ड्स पर मिनट, काफ़ी सारे लोग 400 से 500 पर मिनट भी बोल सकते हैं। तो अगर आपसे ये एम सी क्यूज़ में पूछा जा सकता है कि कौन सी सेंस मरने के बाद तक एक्टिव होती है और सबसे पहली सेंस आपकी कौन सी एक्टिव होती है, तो ये आपको पता होना चाहिए, हाईलाइट किया हुआ है। फ़िल्टरिंग क्या होता है? फ़िल्टरिंग होता है कि अब आपने बात को सुना, अब आपने बात को समझने की कोशिश करनी शुरू की। ठीक है, मतलब उर्दू है, उर्दू आप समझते हो, सही है। अब जो लफ्ज़ मैं आपको कह रही हूँ वो आपने सुन लिए, सही है। अब आपने फ़िल्टरिंग में क्या करना है, आपने उनको मतलब देना है कि अगर मेरी टोन सरकास्टिक है तो मेरा क्या मतलब है उसमें, अगर मेरी टोन नॉर्मल है तो क्या मतलब है उसमें, उसको आपने फ़िल्टर करना है। अल्फाज तो आपके जहन तक पहुंच गए, आपने उनको समझ लिया। मतलब अक्सर ऐसा होता है कि क्लास में आपके साथ कोई मजाक, टीचर आपको कोई जोक सुना देता है ऑन अ लाइटर नोट, मैं भी हंसी मजाक करती हूँ ऑन अ लाइटर नोट के आपकी कंसंट्रेशन बनी रहे। अब ये आप पर है कि आप उसको फ़िल्टर कर पाते हो कि ये लेक्चर का हिस्सा है या नहीं, ये तो एक मजाक था, ये तो बीच में नहीं आता ना, तो उसको सिंबलाइज करना is filtering. Understanding ये है कि आपने उन चीज़ों को, उन लफ्ज़ों को मतलब दे दिया, उन बातों को समझ लिया, आपको स्पीकर का मतलब समझ आ गया, आपने इंटरनल मीनिंग भी देख लिया। फिर आता है रिमेंबरिंग का काम। रिमेंबरिंग ये है कि जब आपने मैसेज को सुना, समझा, परखा, तो वो कुछ ना कुछ हद तक आपको याद रह गया। एवोल्यूशन क्या होती है? एवोल्यूशन होती है जज करना मैसेज को। जब आप किसी के मैसेज पर क्रिटिकल एनालिसिस कहते हैं, मतलब ये कि उसका अंडरलाइंग मतलब जानने की कोशिश करते हैं। जब आप लोग बहुत ज़्यादा बात की गहराई की तरफ जाते हैं, that is evaluation. ठीक है, सबसे पहले आपके बात जहन में आवाज़ आई, कान में आवाज़ पड़ी, आपने उसको समझा, उन बातों को अलग अलग किया कि कौन सी बात का क्या मतलब है, कौन सी कैसे है, उन्हें समझ लिया, उनको याद कर लिया। फिर आप आते हैं क्रिटिकल एनालिसिस की तरफ, एवोल्यूशन की तरफ, कि अगर उनमें अंडरलाइंग मतलब कोई था, जैसे अगर आपको पोएम या कोई पोइट्री सुनते हैं तो आप उसकी एवोल्यूशन करते हैं कि अच्छा इसके अंदर शायर ये कहना चाहता है, that is evaluation. फिर उसके बाद है जी रिस्पॉन्डिंग, डिपेंडिंग अपॉन कि किस तरह की कन्वर्सेशन चल रही है, फिर आप उस पर अपना रिस्पॉन्स देते हैं। दो तरह के रिस्पॉन्स होते हैं, एक तो होते हैं कि जो बात ख़त्म हो जाने के बाद रिस्पॉन्स होता है, एक होता है जो बात के साथ साथ रिस्पॉन्स दिया जाता है। डिपेंड्स कि अगर फ्रेंडली टॉक है तो बात में हम्म हम्म हाँ अच्छा जी वाला रिस्पॉन्स आ रहा होता है। अगर तो जो है वो कोई फॉर्मल डिस्कशन है, कोई कॉन्फ्रेंस है, तो बात ख़त्म होने के बाद क्वेश्चनिंग का सेशन आता है। लेवल ऑफ लिसनिंग्स, Listening के कुछ लेवल्स हैं, उनको पढ़ते हैं। सबसे पहला आता है जी एक्टिव Listening. एक्टिव Listening होती है सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ Listening, जिसमें लिसनर बहुत ज़्यादा अटेंटिव होकर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन के साथ बात को सुनता है, समझता है, फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन करता है। मतलब क्वेश्चन इन the sense कि अच्छा आप ये कहना चाह रहे हैं, मतलब ये कि मैंने आपकी बात को क्या सही समझ लिया है, इस हद तक क्वेश्चनिंग करता है, that is active Listening. यहाँ पर कुछ करेक्टरिस्टिक एक्टिव Listening के बताए गए हैं। Active listening are willing to give the speaker a chance to develop his or idea idea. Active listener बीच में इंटरप्ट नहीं करता, आइडिया बनने देता है, आइडिया कन्वे होने देता है। ओपन माइंडेड के ओपन माइंडेडनेस के साथ, फुल कंसंट्रेशन के साथ उस बात को सुनता समझता है। अगर कोई बहुत बोरिंग या बहुत कोई आ, कह सकते हैं कि बहुत अनऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में बात की जा रही है, तो वो उसको एक चैलेंज की तरह लेकर उसको मज़ीद गौर से सुनने की कोशिश करता है। प्रोटेक्टिव Listening is कि एकदम से जो लिसनर है वो स्पीकर बन जाता है, स्पीकर लिसनर बन जाता है, मतलब जिनमें हौसला नहीं होता अगले की बात सुन पाने का। पार्शियल Listening is कि आपने बात सुनी, कुछ बात आपको समझ आई, कुछ बात आप इग्नोर कर गए और आपने बस अगले की पिच पर उसकी स्पीकिंग पे ध्यान दिया, कुछ कुछ चंद बातें आपने गौर से सुनी, आधी आप का आपकी कंसंट्रेशन ना होने की वजह से आप मिस कर गए। And prefer preferential listening, sorry preferential listening वो होती है जिसमें आप मतलब अगर let suppose कि मैं आपको यहाँ पर टू the point lectures देती हूँ, पर अगर आ, मैं बहुत लंबा आपको इंट्रो दूँ कि जी welcome, ये हो गया, यहाँ हम ये पढ़ेंगे, आज हम ऐसा होगा वैसा होगा, किसी का उसमें इंटरेस्ट नहीं होना, जो सच्ची बात है। आप लोग क्या करेंगे, उसको उठा के स्किप कर देंगे कि सीधी बात पे आओ ना बीबी, तो वो वाला हिसाब है। प्रेफरेंशियल Listening होती है कि जिसमें आपको इंटरेस्ट नहीं है, आप उसको स्किप कर देते हो। टाइप्स ऑफ Listening, अब टाइप ऑफ Listening में सबसे पहले आती है आपके पास critical Listening. Critical Listening mostly की जाती है मतलब ये कि अगर आपको कहा गया है कि जी आपने प्रेजेंटेशन करनी है, आपका वाइवा होने वाला है, आपने आ, कोई इस टाइप की चीज़ है ना, तो फिर क्या होगा कि जो टीचर होगा ना वो बड़ी क्रिटिकल Listening करेगा, वो बहुत गौर से समझेगा कि अच्छा आप किसी चीज़ को लेकर बहुत बाइस तो नहीं हो रहे, आप की टोन कैसी है, आप बात क्या करना चाह रहे हो, बात का मतलब क्या है, चीज़ें क्या हैं, मतलब ये चीज़ें तब मैटर करेंगी जब आ, अगला क्रिटिकल Listening कर रहा है। क्रिटिकल Listening इन्हीं सूरतों में की जाती है। अच्छा, अब इसमें उन्होंने आपको मुख्तलिफ़ करेक्टरिस्टिक्स बताए हुए हैं एक्टिव Listening के कि आप अपना दिमाग खोल के रखें, आप रिकग्नाइज़ करें कि आप तो बाइस नहीं हो रहे, अगला तो बाइस नहीं हो रहा, ये चीज़ें these are not important things, definitions are the main thing, उस पर गौर करें। एम्पैथिक Listening क्या होती है? एम्पैथिक Listening is कि जब आप सुनाने वाले की बात को फील कर सकते हैं, बिटवीन the lines आप फील कर सकते हैं। एट टाइम्स जब motivated listener, sorry motivational listener जो होते हैं, तो वो अगर आपसे कोई बात करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि अगर वो सौ लोगों से बात कर रहे हैं तो सौ के सौ ही मोटिवेट होते हैं, सौ के सौ हरगिज़ भी मोटिवेट नहीं होते। ऐसा क्यों है जी? ऐसा इसलिए है क्योंकि हर कोई एम्पैथिक लिसनर नहीं होता, हर कोई उस बात को, उसकी गहराई को, उसके अंडरलाइंग मीनिंग को नहीं सुनना समझना चाहता बिल्कुल भी। तो यही प्रॉब्लम है। एम्पैथिक Listening जो होती है, एम्पैथिक Listening ये होती है कि आप अगले के एहसास को, जज्बात को महसूस करो, फील करो, आया वो एक इमोशनल स्टोरी है, आया वो एक आ, प्यारी स्टोरी है, वो जिस भी टाइप की स्टोरी है आप उसको समझो, फील करो। और यहाँ पर उन्होंने आपको उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स बताए हुए हैं कि क्या हैं, कि आपने किसी को रिस्पेक्टफुली सुनना है, उसके साथ इमोशनल एक कनेक्शन बनाना है। तो ये इसके करेक्टरिस्टिक भी एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है। इन सारी लिसनिंग्स की डेफिनेशन ज़रूरी हैं आपके लिए समझना, याद रखना। और that's it. ये परसेंटेजेस इंपॉर्टेंट है, हाईलाइटेड पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। नोट्स चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखें, एनी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफ़िज़।